हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Onlinejobspots पे। Onlinejobspots आज आपके लिए लाया है sbi bank में जॉब। sbi bank में बहुत सारी पोजीशन पर जॉब निकली हैं, तो आइए चलते हैं sbi bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर और देखते हैं जॉब्स। तो हम sbi bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं sbi bank में जॉब। sbi bank में जॉब देखने के लिए नीचे आपको रोल्स का ऑप्शन दे रखा है। नीचे देख सकते हैं आप, यहाँ पर नीचे आपको जॉब्स दे रखी हैं, आप देख सकते हैं। नीचे आपको जूनियर एसोसिएट की भी जॉब दे रखी है और नीचे आएंगे तो आपको और भी जॉब दे रखी हैं। आप किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सारी जॉब हैं। मैं आपको एक पोजीशन के लिए अप्लाई करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं आप यहाँ पर जूनियर एसोसिएट की जॉब है। इसको नो मोर पर क्लिक करेंगे, नया पेज लोड होगा। आप देख सकते हैं आपके सामने जूनियर एसोसिएट की जॉब खुल चुकी है। नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दे रखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसमें पढ़ सकते हैं कि आपको क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए। देख सकते हैं नीचे इसको अच्छे तरीके से पढ़ें तभी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज भी इसमें आपको बताई गई है। आप देख सकते हैं category wise S C S T के लिए 5 इयर्स एंड ओ बी सी के लिए आप देख सकते हैं 3 इयर्स, जनरल के लिए 10 ईयर, ऐसे ही सब कैटेगरी के लिए बताया गया है यहाँ पर। नीचे आएंगे थोड़ा सा तो आप देख सकते हैं और भी यहाँ पर कैटेगरी दे रखी हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो आप डिटेल देख सकते हैं।
देख सकते हैं इसकी डिटेल, सिलेक्शन प्रोसेस और इंटरव्यू भी देख सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसकी टाइमिंग, क्वेश्चन कितने होंगे आपके पेपर में और कितने मिनट का आपका ड्यूरेशन रहेगा, देख सकते हैं आप। सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से पढ़ें तभी इस जॉब के लिए अप्लाई करें। उसके बाद आप इंटरव्यू एंड फाइनल सिलेक्शन भी देख सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर इंटरव्यू और फाइनल सिलेक्शन के बारे में बताया गया है। इसको भी अच्छी तरीके से पढ़ें ताकि आप समझ सकें कि आपको कैसे इंटरव्यू देना है और कैसे सिलेक्शन करवाना है अपना। नीचे आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी बताई गई है। इसे खोलेंगे तो देख सकते हैं कैटेगरी वाइज फ़ीस दे रखी है यहाँ पर। ये सारी डिटेल पढ़ें तभी इस जॉब के लिए अप्लाई करें। नीचे आपको अप्लाई नाउ का बटन दे रखा है, इस पर क्लिक करके आप जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसी जॉब के लिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.